अब देखो यार अगर आपका अभी बजट 30,000 तक है और आप एक अच्छा DSLR लेने के लिए सोच रहे हो कि अभी की टाइम पर 30,000 के अंदर सबसे अच्छा DSLR कौन सा है आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका बजट 30,000 तक है यार आपको 30,000 के बजट में आपको मिलेंगे और यार हमेशा की तरह वीडियो के लास्ट में मेरी एक परसनल एडवाइस रहेगी कि कौन सा DSLR आपको बाय करना चाहिए तो सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में हम तो जादा टाइम नहीं लेता है वीडियो को ही स्टार्ट कर लिया जाए अब देखो है और मैंने आप लोग लिए जो पहले नंबर लिस्ट पे DSLR एट किया वो है Canon का वैसे मैं दो Canon का DSLR एट किया हूँ अपने लिस्ट में जो हमारे पहले नंबर लिस्ट पे आता है वो है Canon का 3000D और इसकी प्राइज आपको 26,000 पड़ेगी ऑनलाइन लेकिन अगर आप लोग कार्ड होगे रहा यूस करते हो तो आपको 25,000 तक पड़ जाएगी अब दो गयर इसमें आपको Wi-Fi मिल जाता है दूसरी बात आप इसमें Full HD में वीडो रिकॉर्ड कर सकते हो with 30 FPS और यह आपको 18 Megapixel मिल जाएगा तो यह काफी अच्छी बात हो जाती है कि आपको 25,000 तक एक अच्छा DSLR आप ले पाएंगे अगर आप लोग चाहते हो फोटो केवल क्लिक करना तो यह DSLR आपके लिए है लेकिन अगर आप लोग वीडो के लिए ले रहे हो तो यह DSLR आपके लिए नहीं है क्योंगे आप इसमें केवल 30 FPS तक वीडो रिकॉर्ड पर कर पाऊगे तो आप लोग समझ सकते हो आप slow motion वीड बस आपको जो बैग हो गया मिलता है वह मिलेगा बाकि यहां पर 18-15 आपको एक लेंस मिल जाएगा बाकि कैमरे की बार्ड मिलेगी बाकि आपको इसमें कुछ भी नहीं मिलने वाला है बाकि यह हमारे पहरे नमबर लिस्ट पर आता है अब दोगा जो हमारे दूसरे नमबर इसकी पर आता है वह है निकॉन का DSLR मैं बात कर रहा हूं D53 होगी और इसकी प्राइज आपको 35,000 तक पड़ेगी अगर आप लोग ऑनलाइन लेते हो कार्ड हो रहा है यूज करके तो इसमें आपको काफी ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे जैसे कि आप इसमें फूल HD वीडि भी रिकॉर्ट कर सकते हो इसके साथ और इसमें आपको वाई-फाइ मिल जाता है और यह आपको 24.2 मेGAPXL इसमें आपको देखने मिलता है वही बद बात करें कैमरे एक साथ आपको क्या-क्या मिलेगे ता आपको बैग मिलेगा यहाँ पे हापको मेमोरी कार्ट भी मिलने वाली है solar gb कि DSLR के साथ ये काफी अच्छी बात हो जाते इस प्राइज में आपको इतना अच्छा DSLR मिल रहा है जिसे आप लोग फोटोस तो काफी अच्छी क्लिक करी सकते हो लेकिन आप इसमें वीडियो भी काफी अच्छी बना सकते हो तो आप लोग ये DSLR जाके चेक आउ अब लिष्ट के बारे में अब देखो और मैं आपको स्टार्टिंग में बताया तक मैं अपने लिष्ट में दो कैनोन का DSLR एड किया हूं तो यह है कैनोन का भाई 1500D तो आप लोग समझ सकते हो इसकी प्राइज अभी भाई 36,000-35,000 तक आउनलाइन आपको पड़ेगी अग नहीं पर बात करें इसमें मेगा पिक्सल की जब फे 24.1 मेगा पिक्सल आपको मिल जाता है यह काफी अच्छी बात हो जाते लेकिन आप इतनी एच्छी वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाओगे इस DSLR में तो आप लोग भाई यह भी देख सकते हो अगर आपका बजट अभी इसमें कुछ भी नहीं मिलने वाला है तो यह कुछ यार स्पेसिफिकेशन है इस DSLR की वैसे मैं जितनी भी आपको DSLR के बारे में बताया हूं सभी का आपको लिंक की डिस्क्रिप्शन मिलेगी एक बार जरूर जाकर चेक आउट कर देना कौन सा DSLR कितने का है वैसे यह तीनो DSLR में से आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट करके बता देना परसनल बता हूं तो भई मेरा जो परसनल फियोरिट है वो मुझे भई निकॉन वाला लगा तो आप लोग देख लेना अपने अकॉर्डिंग क्योंकि यार अगर आप लोग एक DSLR में पैसे खर्च करने वाले ह बाकि आपकी मर्जी आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट कर देना बाकि अगर आपको ज़्यादा जानकारी थी तो आप Google भी कर सकते हूं DSLR के बारे में आपको सब कुछ मिल जाएगा वैसे मैं जितनी जानकारी आपको बता दी इतना जानकारी काफी होगी आप लोगों के बताना मुझे अच्छा लगेगा बाकि ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना और सब्सक्राइब कर देना ताकि नेक्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल पाए बाकि हम मिलता आपको फिर ऐसी किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए पुनानी ट्रेड लाइन ज है हिन